जब भी आप लोग इस्टेट PCS जिसमें आप देखें कि आपका UPPCS हो गया, राजिस्थान PCS हो गया, या फिर आप देखें बिहार PCS, 36 गड़ PCS, महराष्ट PCS, या फिर आप देखें UPPCS, या आपका Civil Service और आप देखते होंगे कि इसके Prelims के पेपर आप लोगों ने देखे होंगे, और मेरा देखी एक सुझाओ है आप लोगों को, अगर मानना चाहें, तो मान सकते हैं, कोई जबरजिस्थी तो है नहीं, अगर आप लोग State PCS और Civil Service की तैयारी सुरू कर दी है, या करने के बारे में सोच रहें, तो आप लोग कम से कम अपने पास आपकी टेवल के सामने, इनका स्टेलेवर्स होना चाहिए, यानि की UPSC या सिविल सर्विस, जस भी State PCS की तैयारी करें, उसी की बात करें, तो उसका कम से कम आपकी पार्ट करम, यानि की स्टेलेवर्स आपके पास होना च चाहिए, और इन कुश्चन स्टेलेवर्स को आप लोग अच्छे से पढ़िये, इसका मुल्यांकन कीजे, तो मुझे लगता है कि आप लोग जो आंगी की तैयारी रख पाएंगे, जारी है, उसमें बहुत मदद मिलेगी आप लोगों को, आप समझ रहे हैं, और जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, उस पर आपकी सिलेवर्स भी मिल जाएंगे, वहां आपकी पुराने कुश्चन स्टेपर मिल जाएंगे, और आप लोग अभी से NCEIT शुरू कर दीजे पढ़ना, और कम से कम दो से तीन बार आप लोग NCEIT को जरूर पढ़ लें, हम लोगों ने भी काम को ध्यान में रखते हुए, जैसे आपका लूसेंट हो गया, या किरन सामान ग्यान बुक हो गई, इन्हें कवर कर रहे थे, GKGS को, तो आपने कहा कि देखिए, वन डेक जाम में तो ये वन लाइनर में एक कुश्चन स्टेदेगा आपको, और नीचे चार ओप्सन देद कि नीचे दिएगे कथन में से कौन सा कथन सही है, या इसके संबंद में कौन सा कथन नीचे सही है, फिर आपने देखा होगा कि 4-5 कथन देदेगा, 3 कथन हो सकता है देदे, और फिर आपको नीचे 4 विकल्ब दे, कि 1-2-3 सही है, 2-4-1 सही है, 1-2 सही है, या इन में से कोई सही नहीं और इनकी आंसर देने के लिए आपको विस्तार से पढ़ना होगा बिना विस्तार से पढ़े कुछ नहीं होने बाला है तो उसी बातों को हमने पिछली क्लास में बहुत कुछ बात की हुई थी और एक इसके लिए हम लोग complete आपका package लेके आये हुए है और complete आपका prelims को ध्यान में रखती हुए cover करवाएंगे और मुझे लगता है कि इतना अगर आप लोग cover कर लेते हैं तो एक आपका base मजबूत हो जाएगा और prelims में आप लोग देने की इस्तिती में आराम से पहुंच जाएंगे और जब हम लोग इस जो भी syllabus रहेगा prelims का इसे cover कर लेंग इस सभी material को देख लेंगे तो उसके बाद हम मुख परीक्षा में चलेंगे और मुख परीक्षा में हम लोग विस्तार से बात करेंगे ठीक है और इसके लिए special एक आपकी playlist सूची बना दी गई है UPSC and State VCS Prelims Special Classes के नाम से और सबसे पहले हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास देखने वाले हैं किसका प्राचीन भारत का इतिहास कवर करने वाले हैं अब आप सभी के मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि आखिर हम लोग प्राचीन भारत की इतिहास में क्या-क्या कवर करने वाले हैं क्या-क्या कौ कौन से टॉपिक पडएंगे और एक-एक टॉपिक को हम लोग कβर करेंगे और उस टॉपिक पर आप देखें गहन अध्यान करेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों को भी पढ़ने में मझा आएगा और हमें भी आएगा मझा हमारा भी आनंद ही लेगे हम लोग मिलके अगर आपके कुछ सुझा हों तो आप लोग जरूर बताईएगा उन्हें भी देखेंगे उन्हें भी मानने की पूरी कॉसिस रहेगे तो आपके सामने यह बिसाय सूची है कि आने वाली किलासों में हम लोग प्राचीन भारत में क्या-क्या पढ़ेंगे तो दूसरी चेप्टर में हम लोग घडपा सब्वता के बारे में पढ़ते हैं और आप सभी जानते ही कि घडपा सब्वता से भी आपकी परीक्चाओं में कुछनस पूचता है फिर हम लोग महाजनपदों के बारे में बात करेंगे महाजनपदों का होदय किस तरह से हुआ है इस पर ये गहन अध्यन करेंगे मगत का होदय मगत पर भी बात करेंगे फिर हम लोग मौर समराज के बारे में पढ़ेंगे किसके मौर समराज के चंद गुप्त मौर, बिंदुस्तार, असोग, समझ रहें, फिर हम लोग मौरे उत्तर काल के बारे में पढ़ेंगे, और संगम काल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, गुप्त समराज के बारे में भी हम लोग कवर करेंगे, किसमें? गुप्त समराज, और फिर गुप्त उत् आरूमें भी हम लोग संद्रब में राचीन भारत को पढ़ेंगे पूरूंबद्द्ध्र कालीन भारत के बारे में एक सामन परिच्छे कर लेंगे परीशिष्ट एक सामन जानकरी हम लोग इसमें देख लेंगे कि आकरिफ में क्या-क्या पॉइंट सामिल की गए इस तरह से प्राचीन भारत में इतना हम सब कवर करेंगे और टाइम लगे का इसमें कोई दोराय नहीं होनी चाहिए क्योंकि वस्ताल से हम लोग जब कवर करेंगे तो टाइम लगना सौभाविक सी बात रहे चलिए तो हम लोग पहला चेप्टर कवर क करेंगे अंग्ली क्यास मा एक है और बड़ी आसानी से दीरे दीरे आप लोग आसानी से आप को कवर भी आप भी कवर कर लेंगे र जैंदा आप लोगों पो टाइम भी जरूर देख लिए दो से तीन बार आप लोग क्लासों को देख लेंगे तो एक आपका बेस मज़ूथ हो जाएगा फाउंडिशन एक तरह से आपका भर जाएगा आप एक मकान देखते हैं कि नी भरी जाती है तो यह सभी क्लासें आपकी नी भरने के लिए एक तरह से ठीक है और इसकी फेल से सुन लिजे एक बार प्लेरेश्ट सूची का नाम है UPSC and State PCS Prelims Special Classes के नाम से और इसमें सभी आपकी क्लासें लाइन से आपको मिल जाएगे टेक है